हेलो दोस्तों स्वागत आपका अपने यूटूब चैनल पीजिट भारम हरियाना में होप सो भाई सभी दोस्तों के कभूतर हैल्थी और होगी थंदुरुस्तों के भाई कर दोस्तों नग्ते के बारे मतां हों कहूत और मेदे घूर आंगे कinaçãoई कभूतर अंटसकि करते हम दोस्तों कैसे को हम स्टार्प यह कभी अलायता था था वाई हमसे बचेंचों बन तो गया था लेकिन वह ना परणा हो गया था वह पत्थर जैसा वह पत्थर जैसा ऐसा और भाईयों कर भी हो जाता है होता है तो भाई पूरी नहीं बताता कोई जानकारी तो सभी दोस्तों मैं पूरी जानकारी नहीं बताऊंगा भाई आपना बनाना कैसे है और उसको पक करमेंट के जरी है अपनी राए भाई दोस्तों शेर जरूर किया करो बताया करो भाई वीडियो आप दोस्तों समझ आती है पसंद आती है ठीक है दोस्तों तो भाई पैन कप्य उठाले जो भाई गुड़ लिखना चाहते हैं ठीक है बाई चलो मैं आपको एमाट पैल ले तो से बीडियो बटाता हूं दोस्तों जो बनाते हैं कभुट्ण को खोनने के लिए ओता कुट्र की अधार हुआ ठीक है दोस्तों और लेकिन आप बना रहिए हो उडार कैसी खूल लेगा यह मैं बता देता हुम आपको जिन कभुट्रों के आपने उडारले नहीं है पहले आपने उन कभूत्रों को भाई जैसे आज धूप निकल गी भाई जी दिन धूप निकले ना यानि लगातर तीन दिन करना अपने एक छोटा अशा गुड की डड़ी लेनी है चने के साइज की या चने से छोटी गेहू के साइज की वो अपने कभूत्र को दो और धूप में बैठा दो कम से कम 2-5 गंटे को ठीक है जोण चेक भूत्र आपना बाजी के लिए त्यार करने आया उडाने आया फिर उनको ऐसे भाई आपना ये भाई कंटिनू तीन-चार दिन करना ठीक है अपने को तरों को तीन-चे चार दिन अपने देना और लगातर तीन-चार द क्पूतर को दूफ में बैठा देना है उसके बाद आती है वाई संभाल में इस गुडु का प्रियोग करते हैं फिर आपना बाई अपने कुटर की फड़क लेना स्टाट कर दी मानते हैं और आपका उतर वाई उड़किया रहा चार सेड़े-चार गंटे उड़किया आगा कई आप की ड़ी दो भाई हर रोज नहीं देना होती अपने अपने कभूतर को जो उड़ारे हो कभूतर उसको भाई को जिदल को स्कूछ हो जाएगी वो समझे गाया नहीं कि तेरे को उतनी जैसे दीजार या जिसको तुमारे परको लें कबुटर को तब तक कबुटर ने गए अच्छी उड़иля यह अपने करक्शा की चार से पांच पाइफ हे ले लए लियों कुट तो 5 बार। आप ने साइज तरने के बाद थीक है फिर इस का प्रियोग भाई हम तब करते हैं जब हम अपने कुपूतर को बाजी मुदाते हैं फिर ताइम लेते हैं लाश्ट टoup नहीं केफिन से Seven के साल देते हैं थे था बखे मिदेढ़ें के बॉत दे 빠जदे लेंके थोड़ाशा खुद का दिमागी युज क्या करो, वहाई हाई ऐसे निफ़ आ ये बात रही होगी ठीक है, तो भाई लिखलो जिन भाई योग गुड़ लिखना भाई ठीक है, भाई सबसे पहले तो आप पाना भाई प्राणा गुड़ की जुरुत पड़ती है, प्राणा या फिर आप उसके अंदर के बीज निकाल लेना, उसके अंदर के बीज निकाल लेना, वो बीज दस गिराम हो जाए तो बैटर रहेगा और भी ठीक है, फिर आपने लेना भाई काली मिर्च लेना ठीक है, भाई आपने काली मिर्च लेना एक तोड़ा ठीक है, फिर भाई आ दाल चिन भी आपने सकालीय संद तस्वाइब या इक जा में बाइब 3-4 तार्य तुरक्ष टार है this वाह आप छोटी सबसु जोटा दब्भी जावडिके लाव प फर दीज बिता के बाऊचवाइब शिलाजीत लेने बीसक्राम ये रीझाए की ऊरिजनल समान मिलंे एए हो ये अरिजनल न ही давans के बाद आपने लेना मृफ्ज अ सहाथ मिल ने wee दोस्तों उसके बाध है चांदीवर्क चांदीवर्क के लेने अपना 50 ठीक है फिर भाई इसमें जरूत पड़ेगी देसी गी लेना वह भी गाएं का लेना एक चमच अच्छा ठीक है गाएं का देसी गी बैट रहेगा क्योंकि गाएं का गी है न भाई हलका उता ठीक है बैस के दूद घी से तो आपना पीस लेना ठीक है फटकड़े को आपने चूर बना लेना चूरा बना अपने तवे हलकी सी याच को चैं पह गेहला लेना खिल भीं होजाए हो यसित और फटकड़ी को हिला City रहा रह जोगा वहां पानी शेट बना थेगर ऑना ऑपने एक रौंड सांट राएं ख सिला जीत के साथ आंपना है वह कुछ होर चीज थी शिला जीत है ना बाई si ला जीत का वता देत त देखो फटकर्डी को इस चीज से अलख कर लेना और शिला जीज को हो गया तुर्ज़े धाइबाइ चंदी वरक हो गए लोंके टोप्र यू सब इक अपने मेरा बना ले अच्छे से ठीक है अच्छे से कफी बुराद बना लेना है और बुराद बना आइका भगई इन सबी चीजों का जो और यה शीला जीत है यह मलने में तोड़ा ज़या टाइम लेगी इसके अंदर । ठीक है। आप आप अच्छे सी कुटाई करनी है। जब सभी चीज़ का पाउडर बन जाए ना फिर आपना शीला जीत डालना इसके अंदर और उसकी काफी अच्छे से कुटाई करनी है ताकि वो उसके अंदर ना मिल जाए ठीक है ऐसे फिर फिटकड़ी मिला लेनी आपने काफी अच्छे सीन की पिटाई करनी है ताकि यह शीला जी इसमें 15-20 मिट लगेगा आपकी पिटाई करते टाइम इसकी जब यह पूरी तरह स अच्छे से घल जाएगा उसको उससे उतार ले ठीक है थोड़ा सा जब ठीला हो जाए वह निवाया से तो उसके अंदर आपने गुड डाल लेना ठीक है गुड को मिला लेना गुड तया जाएगा ठीक है दोस्तों फिर उसको आज पर निया रखना बेले बता रहे हैं आप फिर उसको आज पर नहीं रखना भाई ठीक है आज पर रखोगे तो वह मैट्रियल फिर से जो पक कर पत्थर हो जाएगा जो टूपटेगा नहीं आप ठीक है तो यह गुण बनाने की भाई पूरी विधी है दोस्तों ठीक है भाई कुछ भाईों को यह भी लगेगा है इसमें कुछ समान नहीं है कुछ भाई यह भी कहेंगे भाई इसमें यह समान नहीं है कुछ कहेंगे वह समान नहीं है तो दोस्तों हम इस तरीक के से बनाते हैं ठीक है जो भाई कुछ और भाई है वो दूसरे तरीक कैसे बनाते है सबका भाई अपना अपना तरीक का होता दोस्तों तो दोस्तों अगर कुछ समझ में नाय तो आप कमेंट में पूच सकते हैं ठीक है अगर समझ में तो पर एक अच्छा सा कमेंट किया करो दोस्तों और वीडियो को आसपस अपने दोस्तों के साथ सेयर करो ठीक है भाई हो और जो भाई वीडियो पर पहली बार आते हैं वीडिय झाल, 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 झाल